दोस्तों नमस्कार, मैं अमरिंदर पटेल बात करते हैं उत्तर प्रदेश की राजनीति में से लेकर पूरे भारत की राजनीति में जिस तरह से क्षेत्रीय दल, राष्ट्रीय दल 2024 की तैयारी कर रहे हैं, सबसे बड़ा सवाल एक उत्पन्न हो गया कि जो EVM को लेकर Mayawati के बाद सपा नेता स्वामी प्रसाद मौर्य ने भी उठाए सवाल EVM पे को लेकर बहुत बड़ी बात कह दी। आपको बताते चले कि लोकसभा लोकसभा चुनाव के लिए सभी राजनीतिक दलों ने अपनी तैयारियां तेज कर दी है। इसी कड़ी में समाजवादी पार्टी के नेता स्वामी प्रसाद मौर्य बुधवार को बस्ती जनपद पहुंचे, जिन्होंने उन्होंने कार्यकर्ताओं के सम्मेलन में मुख्य अतिथि के तौर पर हिस्सा भी लिया। इस दौरान उन्होंने सपा कार्यकर्ताओं में आने वाले चुनाव को लेकर जोश भरने का काम किया और कार्यकर्ताओं को चुनाव में कमर कस कमर कसकर तैयार रहने का जो है कि बात बताई। उन्होंने बीजेपी सरकार पर जमकर निशाना साधा। सपा नेता स्वामी प्रसाद मौर्य ने बीजेपी सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि बीजेपी की सरकार में पूरे देश की अर्थव्यवस्था खतरे में है। स्वामी प्रसाद मौर्य ने कहा कि बीजेपी की सरकार देश में ईस्ट इंडिया कंपनी की तरह देश की सभी सरकारी कंपनियों को बेच रही है ताकि आरक्षण जो है खत्म हो जाए। ओबीसी, एससी, एसटी, माइनॉरिटी के लोगों का आरक्षण एकदम बिल्कुल ऐसे खत्म कर दो, पता भी न चले। आ, लोगों की नौकरियां छिन रही है, युवाओं को बेरोजगारी बेरोजगार बना रही है भारतीय जनता पार्टी। छुट्टा पशुओं को लेकर प्रदेश को आड़े हाथों में लिया स्वामी प्रसाद मौर्य ने। जीएसटी में जीएसटी को लेकर व्यापारियों को परेशान कर, किया जा रहा है, इसलिए बीजेपी के बीजेपी से लोग परेशान हैं और अब समाजवादी पार्टी के अपने साथ जो है जुड़ते हुए नजर आ रहे हैं। स्वामी प्रसाद मौर्य ने जब EVM को लेकर सवाल किया तो उन्होंने कहा कि जिन देशों में EVM की शुरुआत हुई थी, जब वहां पर जन भावना को देखते हुए EVM को बंद कर दिया गया तो भारत में EVM का प्रयोग क्यों हो रहा है। स्वामी प्रसाद मौर्य ने कहा कि भारत में भी चुनाव आयोग को चाहिए कि जन भावना की मांग पर EVM बंद करके बैलेट पेपर से चुनाव कराए जाएं, क्योंकि इंडिया में पेपर से चुनाव ज़्यादा सही है। EVM में गड़बड़ियों की आशंका बनी रहती है। आपको बता दें कि इससे पहले हाल ही में बसपा सुप्रीमो बहन कुमारी Mayawati जी ने EVM पर सवाल उठाए थे। अपने जन्मदिन पर हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस में Mayawati जी ने दावा किया था कि बसपा का जनाधार कम नहीं हुआ है, ये सब EVM का खेल है। जब तक बैलेट पेपर से चुनाव जो कि चुनाव हुए बसपा का वोट प्रतिशत बढ़ा, लेकिन EVM से चुनाव होते ही प्रतिशत घटने लगा, दाल में कुछ काला है। तो बहन कुमारी Mayawati जी मतलब बहुजन समाज पार्टी और Samajwadi पार्टी EVM को लेकर आने वाले दिनों में आंदोलन छेड़ने वाली है। उत्तर प्रदेश की राजनीति में एक नया मोड़ आते हुए दिख रहा है। कहीं ना कहीं ये भी बातें बताई जा रही है कि 2024 को लेकर बहन कुमारी Mayawati जी और Akhilesh Yadav की पार्टी समाजवादी पार्टी कहीं न कहीं अंदर खाने बातें हो गई है गठबंधन की, एक मंच पर आएगी, लेकिन तब तक कुछ दिनों के लिए दूरी दूरी बनाकर अपना अपना मजबूत दावेदारी पेश की जा रही है। चाहे निकाय चुनाव हो, चाहे जो कि अलग अलग नेताओं को जोड़ने का कार्य क्रियाकलाप चल रहा हो। तो बहुत बड़ी अपडेट है EVM को लेकर, जो है कि बहुत सवाल उठ रहे हैं। अब देखते हैं कि इस पे चुनाव आयोग क्या एक्शन लेता है। लगातार जो है क्षेत्रीय पार्टियों और कांग्रेस से लेकर तमाम पार्टियों का यही दावा कि EVM को बंद किया जाए। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में कोई अगली अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।